परिचय। विशेष अपने पिता को एक नक्शा देखते हुए देखता है। इस नक्शे में कई संकेत और चिन्ह हैं। इसमें काली और नीली लाइनें, कुछ हरे हिस्से और कुछ बिंदु मौजूद हैं। वह सोचता है कि नक्शे में मौजूद इन संकेतों और चिन्हों का क्या मतलब है। इस पाठ में आप दिशाओं और नक्शों के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। भौगोलिक दिशाओं की पहचान करना। कंपास के इस्तेमाल के बारे में बताना। नक्शे में दिए गए चिन्हों और संकेतों को पहचानना। भौगोलिक दिशाएँ। भारत में लोग अलग-अलग जगहों पर रहते हैं। ऐसी कुछ जगहें उत्तर में हैं, जबकि कुछ अन्य दक्षिण में हैं। कुछ स्थान पूर्व में हैं तो कुछ पश्चिम में। धरती पर स्वर्ग कहा जाने वाला कश्मीर उत्तर में है। रेगिस्तान वाला राजस्थान पश्चिम में है। अपनी चाय और जंगली जानवरों के लिए मशहूर असम पूर्व में है। अपने मसालों और बैकवाटर यानी अप्रवाही जल के लिए प्रसिद्ध केरल दक्षिण में है। सूर्य हमेशा पूर्व में उगता है और पश्चिम में डूबता है। दिशाओं का पता लगाना। कंपास एक ऐसा उपकरण है जिसका इस्तेमाल हम दिशाओं का पता लगाने के लिए करते हैं। कंपास में एक सुई होती है जो दिशा का पता लगाने के लिए घूमती है। इस सुई की नोक या सिर हमेशा उत्तर की तरफ़ होता है और पिछला हिस्सा दक्षिण की ओर होता है। नाविक और पायलट अपनी दिशा जानने के लिए कंपास का इस्तेमाल करते हैं। बाईं और दाईं दिशा। किसी जगह को खोजने के लिए हम उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम के अलावा दाईं और बाईं जैसी दिशाओं का भी इस्तेमाल करते हैं। हम दाएँ और बाएँ बताने के लिए अपने हाथों का प्रयोग करते हैं। तर्जनी उंगली और अंगूठे के ज़रिए जो हाथ अंग्रेज़ी का अक्षर एल बनाता है, वह हमारा बायां हाथ होता है और दूसरा हाथ हमारा दायां हाथ होता है।
जो जगहें हमारे दाएँ हाथ की तरफ़ होती हैं, उन्हें दाईं तरफ़ बताया जाता है और जो जगहें बाएँ हाथ की तरफ़ होती हैं, उन्हें बाईं तरफ़ बताया जाता है। नक्शा। किसी नई जगह को ढूँढने में हमें अक्सर दिक्कत होती है। ऐसी समस्याओं को हल करने के लिए नक्शों का इस्तेमाल किया जाता है। कोई नक्शा हमें दुनिया के देशों को, उनकी राजधानियों को, शहरों और कस्बों को दिखाता है। ये पृथ्वी पर मौजूद अलग-अलग भू आकारों और पानी के भंडारों को दिखाता है। नक्शे में किसी जगह के बारे में बताने के लिए चिन्हों और संकेतों का इस्तेमाल किया जाता है। चिन्ह और संकेत। चिन्ह और संकेत ऐसी तस्वीरें हैं जिनका किसी नक्शे में इस्तेमाल जगहों को दिखाने के लिए किया जाता है। नक्शे में जिन आम चिन्हों और संकेतों का प्रयोग किया जाता है, वे हैं सड़कों को दर्शाने के लिए काली रेखाएँ, नदियों को दर्शाने के लिए नीली रेखाएँ, पार्कों को दर्शाने के लिए हरा रंग, घरों को दर्शाने के लिए बिंदु और फायर स्टेशन यानी दमकल केंद्र को दर्शाने के लिए फायरमैन्स हैट यानी दमकलकारी की टोपी। चिन्ह और प्रतीक किसी जगह को जल्दी ढूँढने में मदद करते हैं और इनसे कागज़ पर स्थान भी बचता है। हमने क्या चर्चा की? उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम चार मुख्य भौगोलिक दिशाएँ हैं। कंपास एक ऐसा उपकरण है जिसका इस्तेमाल दिशाओं को ढूँढने के लिए किया जाता है। नक्शों में स्थानों को दर्शाने के लिए चिन्हों और प्रतीकों का इस्तेमाल किया जाता है।